Nitish Kumar ने NDA छोड़कर महागठबंधन की सरकार बनाने को लेकर कहा कि वहां मेरा सम्मान नहीं था। विधानसभा में बोलते हुए Nitish Kumar ने कहा कि Atal बिहारी वाजपेयी और Advani जैसे नेताओं ने मुझे सम्मान दिया था। मैंने भाजपा से ताल्लुक 2013 में तब खत्म किया, जब इन नेताओं को किनारे लगाया जाने लगा था। Nitish Kumar ने अपने भाषण में पीएम नरेंद्र मोदी सीधे निशाना साधा। Nitish Kumar ने कहा कि आज दिल्ली में लोग प्रचार प्रसार में ही व्यस्त हैं। उन्होंने इस दौरान 2024 का प्लान भी पेश किया और कहा कि एकजुट विपक्ष ही पीएम नरेंद्र मोदी को चुनौती देगा। यही नहीं, भाजपा के ज्यादा सीटें जीतने के बाद भी खुद के सीएम बनने पर भी Nitish Kumar ने बात की। उन्होंने कहा कि सिर्फ 2020 की बात ही क्यों करते हैं, उससे पहले के चुनावों को भी याद करें, जब भाजपा के मुकाबले जेडीयू ने ज्यादा सीटें हासिल की थीं। Nitish Kumar ने कहा कि मैं मांग की थी कि पटना यूनिवर्सिटी को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया जाए, लेकिन इस मांग को स्वीकार ही नहीं किया गया।